So hello guys and welcome back to my channel ENTERTAINMENT KI PATHSHALA। सो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में मैं शेयर करूंगा कि मेरे साथ मेरे इंटरव्यू में क्या-क्या क्वेश्चन मेरे साथ पूछा गया था, ठीक है ना। बहुत सारे पीएसयू में मैंने इंटरव्यू दिए थे, क्या-क्या क्वेश्चन मेरे से पूछा गया ताकि आप लोग, अ, अगर कभी भी पीएसयू का इंटरव्यू देने जा रहे हो तो ये सब बिल्कुल प्रिपेयर कर लेना ताकि बहुत अच्छा चांसेस रहेगा कि आपका सिलेक्शन होने का, ठीक है ना। क्योंकि ऑब्वियसली मैटर करता है कि आप क्वेश्चंस का आंसर दो जो भी पूछे, तो वो चीज़ प्रिपेयर कर लेना, ठीक है ना। जो मेरे साथ पूछा गया इनफैक्ट हर एक पीएसयू में आपको इसी से रिलेटेड पूछा जाएगा, ठीक है ना। सो, देखो ये तीन पीएसयू में मैंने इंटरव्यू दिया था, तीनों में ही सिलेक्शन हुआ है मेरा, ठीक है, हडको, एनडी यूल और एनएलसी इंडिया, ठीक है। तो क्या-क्या क्वेश्चन पूछा गया था हम सबको डिटेल्स में बता देते हैं क्या-क्या पूछा गया था। सबसे पहले जान लो कि अगर इंटरव्यू जाओगे ना देने, आ, तो फिर तुम्हारा एनवायरनमेंट कैसे रहेगा। तो तुम्हारा एनवायरनमेंट ऐसा रहेगा, तुम यहाँ रहोगे और चारों तरफ से इंटरव्यूअर रहेंगे, चार टू इंटरव्यूअर रहते हैं मोस्टली ऐसा रहता है। अगर आप ऑफलाइन इंटरव्यू में देने गए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में रहेगा तो भी तुमको इतना ही जन मिलेगा। जस्ट यूपीएससी वाला फीलिंग आता है जहाँ पे तुम बीच में सेंटर में आते हो, चारों तरफ से डर बहुत लगता है, राइट, डर तो बहुत लगेगा, फिर भी तुमको परफॉर्म करना है। और हम बता देते हैं क्या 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 क्वेश्चन मेरे साथ पूछा गया था। सबसे पहले बेसिक जो पूछता है सबसे पहले कि अच्छा पहले ये बता देता हूँ कि आ, अगर कोई पीएसयू तुमको लेना चाह रहा है ना, तो सबसे पहले जो बेसिक चीज वो लोग देखता है, वो देखता है ना कि तो वो सेम सिटी और स्टेट का बंदा है या नहीं। फॉर एग्जाम्पल अगर कोलकाता में कोई पीएसयू का इंटरव्यू आ रहा है तो वो ज्यादा प्रेफरेंस जिसको देगा ना वो सेम सिटी वाले को देगा ज्यादा प्रेफरेंस। और इसका एग्जाम टर्म, इसका एग्जाम टर्म ऑब्वियसली वो लोग का जो ड्यूरेशन रहता है ट्रेनिंग का उसका बाद ही पढ़ना चाहिए। तो कभी भी फॉर एग्जाम्पल कोई अभी मान लो कि अभी अगस्त चल रहा है और कोई पीएसयू बारह महीने के लिए बुक मतलब इंटर्नशिप दे रहा है, तो ऑब्वियसली तुम्हारा टर्म इस एक महीना में नहीं पढ़ना चाहिए एग्जाम का। अगर पड़ेगा तो वो लोग तुम लोग सिलेक्ट नहीं करेगा क्योंकि वो लोग छुट्टी देना नहीं चाहता बीच में एग्जाम के लिए, राइट। तो वो चीज़ एग्जाम टर्म तुम्हारा उस ड्यूरेशन में नहीं रहना चाहिए, बाद में रहना चाहिए। और मोस्ट ऑफ ज़्यादा चांसेस जैसा हम देखें प्रेफरेंस कि सेम सिटी और स्टेट का रहने से ज़्यादा प्रेफरेंस देता है, क्योंकि ऑब्वियसली ना कोई दूसरे सिटी से आएगा एक कहीं करने और बाद में ज़्यादा चांसेस आता है कि वो छोड़ देगा, क्योंकि अगर उसको सूट नहीं करेगा वो सिटी तो छोड़ देगा। इसलिए पीएसयू वाला इतना रिस्क नहीं लेते हैं ज़्यादातर, ठीक है। उसके बाद मेन क्वेश्चन पे आते हैं, क्या क्या क्वेश्चन मेरे साथ पूछा गया था। सबसे पहले tell me about yourself, ये सब जग सब बहुत पूछते हैं बहुत ज़्यादा, कि पहला क्वेश्चन यही पूछता है कि ब्रीफ इंट्रोडक्शन एटलीस्ट कर दो अपने आप में। तो बेसिक हम क्या किया था, हम एक शॉर्ट में बोल दिया था नाम क्या है मेरा, हम कहाँ रहते हैं और मेरा क्वालिफिकेशंस क्या है और मेरा रैंक क्या है, तो रैंक भी एक ऐड कर दिया क्योंकि थोड़ा उन लोगों को लगेगा नहीं तो फिर कोई your self वाला सब कान बंद करके रहते हैं जो भी इंटरव्यूअर, हम लोग बोलते रहते हैं वो लोग बस चुपचाप रहते हैं, मतलब उतना ध्यान नहीं देते। बट रैंक बोलने बोले हम क्योंकि एक पॉजिटिव पॉइंट था मेरा ये स्किल में, मतलब कि सीवी में, तो वो हम बोल दिए। तो बाद में लोग चर्चा भी किए कि हाँ वाह तुम्हारा रैंक है, कॉन्ग्रेचुलेशन, तो ये पॉजिटिव था इसलिए हम बोले। और ये सारा बोल दिया और कुछ हॉबीज बोला, बस शॉर्ट में बस निपटा दिया, ठीक है। Thank you sir, thank you ma'am बोल दिया। उसके बाद क्वेश्चन वो लोग पूछते हैं कि पहला क्वेश्चन आता है जो टेक्निकल जो भी हम लोग स्टडी से रिलेटेड आता है, बोलते हैं tell me about GST returns. अब हम जीएसटी रिटर्न्स ही बोले तो, तो मैंने पूछा और एक, एक कि बहुत जन वो पूछ रहे थे कि हिंदी में होता है कि इंग्लिश में होता है। देखो ज़्यादातर पीएससी में ना, पीएससी में इंग्लिश में स्टार्टिंग में सब लोग बात करेंगे, हाँ इंटरव्यू लोग देखे, इंटरव्यू लोग अपना भी स्टैंडर्ड बताएंगे हम लोग उन लोग को इंग्लिश आता है, तुम भी बताना इंग्लिश आता है, बीच में ना आ, कुछ एडजस्ट होता है तो हिंदी थोड़ा बहुत हो जाता है एडजस्ट, बट तुम्हारा वे ऑफ टॉकिंग मैटर करता है, तुम हकलाना मत, अगर हिंदी में आता है तो हिंदी में बोलना, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम भी बहुत सारा जगह हिंदी बोले हैं, ठीक है ना, क्योंकि उसमें हम ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे तो वही बोलेंगे, right. Tell me about GST return, right. तो जीएसटी रिटर्न पूछा गया, तो जीएसटी रिटर्न तो बहुत सारे होते हैं, हम कौन सा बोले, तो हम सारा ही चार लाइन से लाइन बोलते रहे कि जीएसटी आर वन में आउटवर्ड सप्लाई होता है, GST R two A two B auto populated है, थ्री बी में हम लोग टैक्स लाइबिलिटी कैलकुलेट करते हैं, फोर कॉम्पोजिशन है, फाइव नॉन रेसिडेंट है, ये सब बोलते रहे हम, ठीक है। तो ठीक है, ये सारा चीज बोल दिए। उसके बाद ठीक है, ये सारा क्वेश्चन हो गया। उसके बाद हमसे पूछता है न्यू रिजाइम और ओल्ड रिजाइम, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इनफैक्ट हर जगह बहुत ज्यादा पूछता है, बहुत ज्यादा कि न्यू रिजाइम और ओल्ड रिजाइम में क्या है, क्या डिफरेंस है। तो तुमको बोलना न्यू रिजाइम में कोई भी चैप्टर सिक्स का डिडक्शन नहीं मिलता है, बहुत सारा डिडक्शन तुमको नहीं मिलता, बेनिफिट ओल्ड रिजाइम में मिलता है, ठीक है। बट न्यू रिजाइम में अभी स्टार्टिंग मतलब कुछ अमेंडमेंट आया है इस दिस ईयर, वो भी तुमको हाईलाइट करना है, राइट। बहुत सारा अमेंडमेंट आया है तो वो चीज़ हाईलाइट करना है न्यू रिजाइम ओल्ड रिजाइम। फिर एक क्वेश्चन पूछता है बेसिक सा कि investment in LIC is allowed in new regime और नॉट, राइट। मतलब न्यू रिजाइम से पूछा तो इन्वेस्टमेंट इन एलआईसी जानते हो कि हम लोग कुछ भी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हम लोग को एटीसी का डिडक्शन मिलता है, राइट, एटीसी का डिडक्शन। बट अभी हम जस्ट बोले कि चैप्टर सिक्स का डिडक्शन न्यू रिजाइम में नहीं मिलता, राइट। तो, तो investment in LIC new regime में नहीं मिलने वाला, तो ये चीज था क्वेश्चन, ठीक है। तो हम बोल दिया था। आप पूछा what is cash flow, cash flow मतलब <clears throat> नॉर्मली जो कैश फ्लो का डेफिनेशन है वही बोल देना इतना सरल लैंग्वेज में कि हाँ एक ऐसा स्टेटमेंट जो कि हम लोग ये मतलब बताता है कि कहाँ कहाँ से एक एक एंटिटी का कैश आ रहा है और जा रहा है, और इसको डिवाइड करते हैं तीन एक्टिविटीज से, ये सब, और फाइनेंशियल पोजीशन में भी हेल्प करता है कि कंपनी का कैश पोजीशन कैसा है, राइट, ये चीज बोलना था। और एक था cash flow plus fund flow, इसमें मेरा पूरा दिमाग गर्म हो गया था, तो हम अब कैश फ्लो तो पता है, फंड फ्लो में तो वही चीज करते हैं सिमिलर टाइप, तो आ, बट ये प्रिपेयर रख के करके जाना, क्योंकि हम प्रिपेयर नहीं थे तो हम जो तो बोल दिए थे, ठीक है, बट मोर और लेस ठीक ठाक था, बट ये प्रिपेयर कर लेना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, cash flow versus fund flow. और एक और चीज़ हमसे पूछा था कि कोई दे दिया जैसे कि लोन बोरोइंग, ये बताओ कैश इनफ्लो है कि आउटफ्लो है, आउटफ्लो है और नहीं सॉरी लोन बोरोइंग, लोन आ रहा है ना, पैसा आ रहा है तो इनफ्लो है, बट कौन सा एक्टिविटीज में जाएगा, राइट, तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में जाएगा कि फाइनेंसिंग में जाएगा कि ऑपरेटिंग में जाएगा, बताना था, वो तो फाइनेंसिंग में जाएगा, ठीक है।
एक पूछा था, आप पूछा था टीडीएस रिटर्न ड्यू डेट, मतलब तुम देख रहे हो कोई भी प्रैक्टिकल चीज हम लोग अगर फॉर्म में कहीं भी काम करें, प्रैक्टिकल चीज होता है टीडीएस रिटर्न डेट, टैक्स वगैरह, जीएसटी रिटर्न, यही चीज आता है। तुमसे कोई सैलरी या फिर कोई एचपी का ये नहीं पूछेगा कि बताओ तीन हाउसेज है, कौन किसको let out करे, किसको सेल्फ ऑक्यूपाइड करे, ये चीज प्रैक्टिकल नहीं है। कंपनीज वगैरह में तो वही चीज नहीं होता, सब रिटर्न वाला झमेला रहता है, कंप्लायंसेस रहता है, ये सब चीज ज्यादा पूछते हैं। तो यही चीज है, इसी चीज को हम लोग उतना लेंगरेट कर देते अपने एग्जाम में कि रिटर्न वगैरह कौन पड़ेगा, बट मेन चीज यही आता है। टीडीएस रिटर्न ड्यू डेट पूछा गया, और इनफैक्ट टीडीएस रिटर्न का ड्यू डेट कौन वाला, लास्ट वाला, लास्ट वाला तुम लोग को पता होगा कि मार्च में खत्म होता है अगर क्वार्टर, तो हम लोग को मई तक, थर्टी फर्स्ट मई तक का लास्ट डेट दिया जाता है वो, और बाकी सब में एक एक महीना रहता है, लेकिन इसमें क्या रहता है, ये थर्टी फर्स्ट मई रहता है, ठीक है। ये हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमसे क्या पूछा गया था, TDS section for brokerage, brokerage पूछा गया था। ब्रोकरेज का ऑब्वियसली पता है वन नाइनटी फोर एच, तो टीडीएस सेक्शन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और हम बताएं, हम टीडीएस सेक्शन बहुत अच्छे से याद किए थे, बस एक में कहानी बना के। तुम लोग बोलोगे कमेंट में बताना कि टीडीएस सेक्शन इजी वे में पढ़ना है तो हम बता देंगे कि कैसे हम कहानी बना के हम पढ़े थे, बहुत ईजी वे में हम कर लिया था। ये टीडीएस सेक्शन पूछा था और रेट वेट वगैरह पूछा था, ठीक है। मतलब टीडीएस भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक्चुअली में ना कंपनी लोग, बड़े बड़े कंपनी लोग टीडीएस काटते हैं, कुछ भी करते हैं, तो टीडीएस भी प्रैक्टिकल चीज हो गया, ये चीज भी आपको अच्छे से आना चाहिए और ये चीज हमसे पूछा था ब्रोकरेज का, ठीक है। परचेज ऑफ मशीनरी और GST paid on it, what will be the treatment of GST. यहाँ पे हमसे पूछा था ना कि जैसे कि जीएसटी में तुम पढ़े हो कि अगर मशीनरी हम कुछ खरीदते हैं और जीएसटी उसमें पेड करते हैं तो उसके दो ट्रीटमेंट, आइदर हम आ, तो बुक में हम अगर ग्रॉस वैल्यू जैसे जो जीएसटी कंपोनेंट हटा के अगर हम बुक में लिखते हैं तो हम जीएसटी वाला पे ITC क्लेम कर सकते हैं, बट अब अगर हम जीएसटी ऐड करके अपने बुक में दिखा रहे हैं तो हम उसमें डिप्रिसिएशन क्लेम करेंगे, ITC क्लेम नहीं करेंगे। यही दो ट्रीटमेंट था, कोई भी एक बोलना था तो आपको ये दोनों ही बोल देते तो ज्यादा बेटर रहता, राइट। फिर आता है कि हमसे पूछा गया था कि तीन साल काम करोगे इस कंपनी में, बोलो। हम तो डर गए, हम बोले हम तीन साल कैसे करेंगे, मेरा मेरा हमको फाइनल देना, फाइनल में कैंपस प्लेसमेंट होगा तो हम फिर तो वहाँ जाएंगे कि हम यहाँ पर रहेंगे, आठ इंटर्नशिप करते रहेंगे। तो बड़ा ही ये था मतलब कि चैलेंजिंग, तो हम तो दो मिनट सोचने लग गए, दो मिनट नहीं एक मिनट तो सोचा, आ, फिर बोल दिया, क्योंकि देखो नेगेटिव बोलना नहीं, वो कंपनी लोग वाले जानते हैं कि ये लोग ये रहेगा नहीं तीन साल, बट स्टिल हम भी बोले चल हम रहेंगे क्योंकि ये पीएसयू है, बहुत ही ज़्यादा है, मेरा इंटरव्यू मतलब मेरा करियर ग्रोथ में हेल्प करेगा फ्यूचर में, तो बस यही चीज़ बोल के हम आगे बढ़े, क्योंकि नेगेटिव नहीं बोलना। एक पूछा था did you apply for internship anywhere else. अब हम डर गए, हम हम क्या बोले कि हम, आ, मतलब हम मन में मन सोचे इनको क्या ही पता कि हम कितने जगह अप्लाई कर चुके हैं, कितने जगह इंटरव्यू दे चुके हैं, बट इनको तो पॉजिटिव चाहिए था, क्योंकि ये लोग भी जानते हैं कि हाँ एक एक बंदा ना एक जगह नहीं दस जगह नहीं सौ जगह अप्लाई करता है, सौ जगह इंटरव्यू देता है। तो बस हम भी बोल दे कि नहीं हम अप्लाई नहीं किए, ताकि पॉजिटिव रहे।
और द मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आता है ना कंपनी के बारे में, तुम जिस कंपनी का इंटरव्यू देने जा रहे हो उस कंपनी के बारे में बहुत अच्छा जाना चाहिए, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि हम hudco का इंटरव्यू देने गया था, hudco का फाइनेंस कंपनी है, ठीक है ना। कंपनी का ब्रीफ प्रोफाइल कहाँ से मिलेगा तुमको, बैलेंस उसका कंपनी, ये तुम कंपनी का ब्रीफ प्रोफाइल तुमको पढ़ना है। ब्रीफ प्रोफाइल मतलब कि लिस्टेड है कि नहीं, अनलिस्टेड है, इसको क्या, कितना शेयर ऑथराइज कैपिटल कौन है, चेयरमैन कौन है, ये सब डायरेक्टर कौन है, बेसिक चीज। फाउंडेड, फाउंडेड कब हुआ, इसका मेन बिजनेस क्या है, इसका मेन बिजनेस देखना होगा तुमको क्या चीज करता है ये, ठीक है। एप्लीकेबल कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है कि नहीं, जैसे कि ये बिजनेस ना गवर्नमेंट सेक्टर को लोन देता है तो लोन का कोई एप्लीकेबल स्टैंडर्ड है नहीं, वो पढ़ना पड़ेगा। प्लस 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 ये लोग चाहते हैं कि तुमको, तुम इंटरव्यू देना है मतलब इसका बिजनेस के बारे में पूरा जानो। जैसे कि hudco में हम देखा है कि हम क्या पूछा पता है, अपने बिजनेस के बारे में मॉडल की हम वो लोग लोन देते हैं, हम बोल दिए कि हाँ ये लोग लोन प्रोवाइड करते हैं, बट आप पूछने हमको लगे कि ना they started asking me the process of loan giving, कि लोन कैसे दोगे कोई भी प्रोजेक्ट में, क्या चीज देखोगे, क्या चीज नहीं देखोगे, क्या चीज मांगोगे, कोई चीज आप लोन लेने आ रहा है कोई गवर्नमेंट, तुम क्या क्या चीज मांगोगे। हम बोल दिए कि हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट मांगेगा, हम देखेगा उसका different ratios, debt equity ratios, ये सब कैसा है, उसका कैश फ्लो कैसा है, ये सब चीज तुम बहुत कुछ पूछने लगे। पूरा लोन, पूरा बिज, अपने बिजनेस वो लोग चाह रहे थे कि हम उसका बिजनेस पूरा खोल के हम बता दें, हम ही बता दें, जबकि हम उतना प्रिपेयर नहीं थे। तो फिर भी वो थोड़ा बहुत हिंट देते रहे, थोड़ा बहुत हिंट दिए, बट फिर हम पूरा पूरी हम बताते रहे कि क्या क्या चीज़ है, ठीक है। कोई चीज़ कंपनी लोन मांग रहा है, क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है, मतलब कि तुम श्योर कोई अगर कंपनी जा रहे हो, अगर फाइनेंस कंपनी में जा रहे हो तो उसका पूरा बिजनेस कैसे वो रन करता है, क्या क्या चीज़ करता है, वो सारा चीज़ तुमको जानना पड़ेगा, ठीक है। और अब एक और एग्जांपल अभी दे दे रहे हैं, देखो ये एंड्रू यूल, एंड्रू यूल एक कंपनी था जो लोग जिसका मेन बिजनेस है टी, चाय पत्ती, चाय पत्ती वाला बिजनेस है, ठीक है ना। तो ब्रीफ प्रोफाइल हम पढ़े और एप्लीकेबल एएस जो होता है ची ये, ठीक है, applicable costing like method like ABC. जैसे कि देखो अब टी है तो टी एक बिजनेस, टी तो एक प्रोडक्ट है ना, तो प्रोडक्ट रिलेटेड कॉस्टिंग क्या होता है, एबीसी कॉस्टिंग होता है, वेट एनालिसिस होता है, मार्जिनल एब्जॉर्प्शन होता है। तो ये सब तो कॉस्टिंग से रिलेटेड, प्रोडक्ट रिलेटेड है, फीफो लीफो होता है, स्टोर लेजर, ये सब चीज तो तुमको समझना पड़ेगा तुम किस कंपनी में जा रहे हो उसका हिसाब से। जैसे कि वो प्रोडक्ट कंपनी है तो प्रोडक्ट कॉस्टिंग वाला चीज देख लो कि प्रोडक्ट में क्या क्या आता है, एबीसी आता है, मार्जिनल एब्जॉर्प्शन, वेद एनालिसिस रहता है, स्टोर लेजर, फीफो लीफो, ये सब चीज रहता है। तो ये चीज तुमको जानना पड़ेगा। और जैसे कि ये टी कंपनी है, टी कंपनी जानते हो ना कि हम लोग इनकम टैक्स में एग्रीकल्चर इनकम माना जाता है, तो कितना माना जाता है, सिक्सटी फोर्टी, तो ये वाला भी हमसे पूछ लिया अबाउट their business, ठीक है, हमसे पूछा। और they deal in in tea, so you should know about tax treatment of tea business, जो सिक्सटी फोर्टी वाला था ना, ग्रोइंग एंड मैन्युफैक्चरिंग वाला, वो भी हमसे पूछ लिया, राइट। और कितना क्या लगे, मतलब कि अगर वो टी बिजनेस करता, टी से क्या क्या रिलेटेड प्रोविजन है, क्योंकि उन लोग को वो करना पड़ता होगा अपने अकाउंटिंग में, तो ये चीज, ये चीज तुमसे पूछेगा। ये चीज एग्रीकल्चर सेक्टर था, एग्रीकल्चर सेक्टर में भी हमको पूछा कि एग्रीकल्चर सिस्टम में इतना एग्जेम्प्ट क्यों है, तो हम डायरेक्टली बोले कि एग्रीकल्चर सेक्टर का इनकम इसलिए एग्जेम्प्ट है कि वो लोग प्रमोट करना चाहता है गवर्नमेंट की एग्रीकल्चर सेक्टर करना, ये सब चीज हम बोल दिया।
तो समझ रहे हो ना, एक तो बेसिक क्वेश्चंस तो करना ही, प्लस जिस कंपनी में जा रहे हो उसका प्रोफाइल प्लस वो क्या करता है उसके बेसिक वो वाला भी चीज तुमको करके जाना है, तभी तुम एक प्रॉपर सारा चीज आंसर कर पाओगे। इनफैक्ट हर एक जन यही बोलता है, ठीक है, हर कंपनी में, ठीक है। यही क्वेश्चन पूछा, आई होप सो आप ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग जरूर मिल गया हो कि इंटरव्यू में एक्चुअली क्वेश्चन क्या पूछता है, राइट। सो वीडियो यहीं तक था, और कोई किसी को डाउट हो तो कमेंट में जरूर बताना। सो वीडियो शेयर कर दें प्लीज, बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, ठीक है ना। So thank you so much.